हमारा टॉपिक है वो है वायरस के अबाउट। लास्ट टाइम हमने वायरस के इंट्रोडक्शन पढ़ा था, इसके अलावा हमने क्लासिफिकेशन को डिस्कस किया था। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं size of virus and structure of virus. तो देखें कि जो साइज़ होता है वायरस का वो बहुत ही छोटा होता है, यानी कि बैक्टीरिया से भी छोटा होता है, जिसको हम देखने के लिए लाइट माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इतना छोटा होता है कि हम इनको नेकेड आई से नहीं देख सकते। इस वजह से हम इनको क्या कहते हैं, अल्ट्रा मैक्रोस्कोपिक भी कहते हैं। कुछ वायरस इतने बड़े होते हैं जैसे कि पॉक्स वायरस हो गया, can be seen under the light microscope when suitable sustain. And some virus are larger, जैसे कि क्या हो गया, पॉक्स वायरस हो गया, इनका जो साइज़ होता है वो कितना होता है, 300 नैनोमीटर होता है, and about the same size of small bacteria, जिसको हम क्या कहते हैं, माइकोप्लाज्मा कहते हैं। स्मॉलेस्ट वायरस जिसको हम क्या कहते हैं, पैरोवायरस कहते हैं, measures about 20 nanometre. Structure की बात करें तो जो वायरस की structure होती है वो किस चीज़ पर मुश्तमिल होती है, is composed of inner core which is surrounded by a coat. Coat क्या होती है, एक प्रोटीन होती है जो कि क्या करती है, उनको प्रोटेक्ट करती है from the environment. Virus are not cellular, ये सेलुलर नहीं होते इसी वजह से क्योंकि इनके पास क्या होता है, ना तो न्यूक्लियस होता है, ना साइटोप्लाज्म होता है और ना ही इनके पास सेल मेम्ब्रेन होते हैं। कोर को देखें तो कोर क्या करता है, कोर के अंदर हमारे पास पाया जाता है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं ना वो क्या करते हैं, एक तरह का ही न्यूक्लियस मतलब कंटेन करते हैं, या तो उनके अंदर आरएनए हो सकता है या तो उनके अंदर डीएनए हो सकता है। वो वायरस जो आरएनए को कंटेन करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, राइबो न्यूक्लिक वायरस कहते हैं, जबकि वो वायरस जो डीएनए को कंटेन करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, डीऑक्सी वायरस कहते हैं। और न्यूक्लिक एसिड जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंड भी हो सकता है और डबल स्ट्रैंड भी हो सकता है। Structure की बात करें तो हमने पहले ही पढ़ा क्योंकि ये नॉन सेलुलर होता है तो इस इनके अंदर न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, सेल मेम्ब्रेन नहीं होता। और जो वायरस होता है वो कंपोज्ड होता है न्यूक्लिक एसिड से, जो कि जिसके इर्द गिर्द क्या होता है, कोट होता है जो कि प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम एनवायरनमेंट से। तो ये हम structure देख रहे हैं। ये structure में देखिए सबसे पहले जो अपर लाइन है ये वाला पोर्शन, ये स्काइपी है, यानी कि प्रो पेप्लोमोर्स, पेप्लोमियर्स। ये क्या करता है, अटैचमेंट में मदद देता है। उसके बाद आता है हमारे पास एनवेलप्स। कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो कि क्या होते हैं, विदाउट एनवेलप्स होते हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं, नॉन एनवेलप वायरस कहते हैं। इसके अलावा देखें तो यहाँ हमारे पास बहुत सारे सब यूनिट होते हैं जिनको हम किस चीज़ का नाम देते हैं, कैप्सोमेयर का नाम देते हैं। कैप्सोमेयर मिलकर क्या बनाते हैं, कैप्सिड बनाते हैं।
अब इनका क्या काम होता है, देखें कैप्सिड एंड एनवलप को डिस्कस करें तो न्यूक्लिक एसिड जो होता है वायरस का surrounded by a protein coat, वो जिसको हम क्या कहते हैं, कैप्सिड कहते हैं। कैप्सिड क्या होता है, एक प्रोटीन कोट होता है जो कि वायरस के इर्द गिर्द क्या होता है, पाया जाता है। Each capsid is composed of protein sub unit, जो छोटे छोटे यूनिट्स होते हैं मिलकर क्या बनाते हैं, कैप्सिड बनाते हैं। उन यूनिट्स को हम क्या कहते हैं, कैप्सोमेयर कहते हैं। इन समार सम वायरस जो कैप्सिड होता है वो कवर्ड होता है बाय एन एनवलप, ठीक है, जिसकी वजह से हम क्या कहते हैं, यूजुअली कंसिस्ट ऑफ जो एनवलप होता है वो किस चीज़ का कम्बिनेशन होता है, लिपिड, प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट्स का। इसके अलावा depending on the virus envelope may or may not be covered by spicae, which are carbohydrate protein complex that project from the surface of the envelope. अब देखें कि कुछ वायरस होती हैं are attached to the host cell by means of spicae. Spicae क्या करती है, ये अटैचमेंट में क्या करती है, हेल्प करती है। Viruses whose capsid are not covered by an envelope are known as naked virus and non-envelope virus. The capsid of naked virus protect the nucleus from nuclear enzymes in biological field and promote virus attachment to susceptible host cell. तो न्यूक्लियस हमने डिस्कस किया है कि जो कोर होता है उसके अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है, डीएनए भी हो सकता है या आरएनए भी हो सकता है। तो न्यूक्लियस डबल स्ट्रैंड होता है या तो सिंगल स्ट्रैंड होता है।